Rich mindset and financial goal achievement की इस जर्नी में मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, हमने एक कंप्लीट सीरीज़ बनाई है जिस सीरीज़ में हमने रिचनेस के सीक्रेट्स, रिचनेस का सिस्टम, वो किस तरह से काम करते हैं, कैसे पैसे को इन्वेस्ट करते हैं, इसके बारे में कई सारे टॉपिक्स पर हमने डिस्कशन किया है। आज हम बात करेंगे financial freedom को हासिल करने के लिए आपको क्या करना है। फ्रेंड्स, ध्यान रखिए, आपको वो नहीं मिलता जो आप चाहते हैं, आपको लाइफ में वो मिलता है जो आप डिज़र्व करते हैं। Financial freedom का जो ट्रैक आज मैं आपको बताने वाला हूं, इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। ये एक रोड मैप की तरह है जिसमें तीन डिफरेंट डिफरेंट लेन हैं। सबसे पहली लेन वॉक लेन है, सेकंड जो लेन है वो स्पीड लिमिट लेन है और जो थर्ड लेन है वो फास्ट ट्रैक लेन है। मैं आपसे पूछता हूं, अगर आप अपने गंतव्य स्थान पर, अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंचना चाहते हैं तो आप इन तीनों ट्रैक में से किस ट्रैक पर चलना पसंद करेंगे? ऑब्वियसली फास्ट स्पीड ट्रैक पर ही आप चलना पसंद करेंगे ताकि आप अपनी डेस्टिनेशन पर जल्दी से जल्दी पहुंच सकें। Financial freedom का भी जो ट्रैक है वो भी एक रोड मैप की तरह है जहां पर तीन डिफरेंट डिफरेंट लेन हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वॉक ट्रैक के बारे में। जो लोग अपनी लाइफ में एक्टिव इनकम पर काम करते हैं, दूसरों के लिए जॉब करते हैं, दूसरे के सपनों को पूरा करने के लिए उनके पास काम करते हैं, वो लोग वॉक ट्रैक पर होते हैं और वो अपनी जर्नी में बहुत लंबे समय में जाकर अमीर बन पाते हैं, अपने फाइनेंशियल गोल्स को अचीव कर पाते हैं। ध्यान रखिए, एक्टिव इनकम को कमाने के लिए आपको अपनी लाइफ में लगातार काम करना पड़ेगा। जब तक आप काम करेंगे तब तक ही आपको एक्टिव इनकम मिलने वाली है। इसीलिए financial freedom की ये सबसे लंबी जर्नी होने वाली है। And the second speed limit lane. Friends, financial destination को हासिल करने के लिए आप इस लेन में अगर होते हैं तो यहाँ पर भी आप एक बहुत अच्छी एक्टिव इनकम और साथ-साथ पैसिव इनकम के सोर्सेज भी बना लेते हैं, जिसकी वजह से financial freedom की डेस्टिनेशन को पाने के लिए आपकी स्पीड थोड़ी सी फास्ट हो जाती है। पर बहुत सारे बैरियर्स आपने लगा लिए होते हैं, क्योंकि जब आपको पता होता है कि आप अपनी financial freedom को अचीव कर लेंगे तो आप अपने कौन-कौन से सपनों को साकार करेंगे, जैसे अच्छा घर, अच्छी गाड़ी, अच्छे ट्रिप्स, अच्छा आपका लाइफस्टाइल, अच्छी क्लोथिंग, इन सभी चीज़ों पर आप ध्यान देने लगेंगे। तो उसको अचीव करने के लिए आपके मन में पहले से जिज्ञासा होती है, जिसकी वजह से आप बहुत सारी ई एम आईज़ पर, बैंक लोन्स पर, क्रेडिट पर, इन सभी ज़रूरतों को पूरा करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से आपकी financial freedom पर जो डेस्टिनेशन पर पहुंचने का समय है उसमें एक स्पीड ब्रेक लग जाता है और आप अपनी जर्नी को जिस स्पीड से हासिल करते थे उसमें एक ब्रेक आ जाता है, उसमें एक लिमिटेशन लग जाता है। And the last that is fast track lane. ये फास्ट ट्रैक लेन में ये सभी लोग अच्छी एक्टिव इनकम कमाते हैं, अच्छी पैसिव इनकम कमाते हैं, बहुत सारी एसेट्स को एक्वायर करते हैं, उनकी एसेट्स भी उनके लिए Earning करती हैं और साथ ही साथ ये स्पीड लिमिट नहीं लगाते, मतलब अपने ऊपर बैरियर नहीं लगाते। ये गुड लोन और बैड लोन के बीच में डिफरेंशिएशन को समझते हैं और ये केवल गुड लोन लेना ही पसंद करते हैं और वो गुड लोन भी इनकी स्पीड को और स्केल अप करती है, जिसकी वजह से अपनी फाइनेंशियल डेस्टिनेशन को ये लोग बहुत आसानी से कम समय में हासिल कर लेते हैं। फ्रेंड्स, financial freedom की जर्नी में अब मैं आपको बताता हूं सेवन Golden Steps. अगर आप उन स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो अपनी फाइनेंशियल जर्नी को आप फास्ट ट्रैक में हासिल कर सकते हैं। और इसके हजारों ऐसे उदाहरण हैं जिन लोगों ने इन सभी नियमों का अनुकरण अपनी लाइफ में किया है। So number one, focus. Focus on making money than saving. जो लोग फास्ट ट्रैक में financial freedom को अचीव करते हैं वो लोग हमेशा अपनी मनी के रिसोर्सेज को बढ़ाने का प्रयास करते हैं। हाँ, ये बात ठीक है, उनका फोकस Saving पर होता है, Investing पर होता है, पर साथ ही साथ वो अपनी एक्टिव इनकम को भी डेवलप करने के लिए निरंतर काम करते हैं। वो हमेशा ऐसे रिसोर्सेज का चयन करते हैं जिससे उनको एक्टिव और पैसिव दोनों तरह की इनकम आ सके। और एक्टिव और पैसिव इनकम के बारे में मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है उस वीडियो को ज़रूर देखें। And the second, start as early as you can. Friend, financial freedom को अचीव करने के लिए आप जितनी जल्दी या जितनी कम उम्र में Investing एंड Saving के फंडामेंटल्स को समझ जाएंगे, आप उतनी कम उम्र में उतनी जल्दी आप अपने financial freedom को अचीव कर लेंगे। So start saving and investing as soon as possible. आइए इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप केवल दस हज़ार रुपये हर साल बचाते हैं, सेव करते हैं और उस Saving को इन्वेस्ट करते हैं जिस पर मिलने वाला इंटरेस्ट आपको ट्वेल्व परसेंट पर एनम होता है, तो पच्चीस साल में आप केवल दो लाख पचास हज़ार रुपये का निवेश करते हैं और कंपाउंड इंटरेस्ट और इन्वेस्टमेंट मिलाकर आपको पच्चीस साल बाद जो अमाउंट मिलने वाला होगा वो लगभग चौदह लाख पचास हज़ार के आसपास होगा। मतलब आपने ढाई लाख रुपए इन्वेस्ट किया और आपको मिला चौदह लाख पचास हज़ार रुपये। इसका मतलब यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो पैसा कंपाउंड इंटरेस्ट, इंटरेस्ट पर भी इंटरेस्ट देता है, जो आपकी एक बहुत बड़ी Saving के रूप में आपकी इन्वेस्टमेंट पर मिलने वाला आपको प्रॉफिट होता है। तो friends, rich mindset and financial freedom को अचीव करने से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप वो प्रश्न मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। ये वीडियो आपके फ्रेंड्स के लिए बहुत वैल्यूएबल हो सकता है, इसीलिए फेसबुक, व्हाट्सएप, सोशल मीडिया के माध्यम से इसको ज़रूर शेयर करें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।